पेस्टिसाइट्स का लोगों की सेहत पे क्या असर होता है ये जानने के लिए हमारी टीम ने पंजाब को चुना क्यूंकि पंजाब का एरिया भारत का दो प्रतिशत मात्र है लेकिन यहाँ देश में इस्तिमाल होने वाले पेस्टिसाइट्स का हिस्सा देश का 15-18 प्रतिशत है आखिर इतनी भारी मात्रा में यह जहरीले पेस्टिसाइट्स क्यों छिड़के जा रहे हैं इसका जवाब दिया खुद एग्रिकल्चरल प्रड़क्ट्स के विक्रेता सुरेंद्र महेश्वरी जी ने पोईजन है जी पोईजन बहुत अगड़ा पोईजन है मोनो क्रोटो भास है अभी युनिवरस्टी ने लिखा है सब जीयों के पर ना यूज करो हमने विस्टिंग काड के पर लिखा हुआ है यूज मत करो इससे कैंसर होता है लेकिन फिर भी ओवेरनेस की कम ही कहलो कुछ भी कहलो तभी लोग डाल रही है जैसे 40 gram पढ़नी चाहिए, कमपनी बाले पहले जो गलती करते हैं %りました 70 gram कर देते हैं हम उसको 100 gram کر देते हैं १िर को 100 gram किया करेगी वह सको 1500 gram पर देता है फिर उसका जो ठ्रवैंट उसको 200 gram कर देता है जानी 40 gram बाली 200 gram पढ़ रही है तो इतनी ओड़ेर दोग ड़ते है गुर्प्रीत एक समात सेवक है अपने आसपास के गाउं में लोगों की लगातार गिर्ती सेहत देख गुर्प्रीत ने एक सर्वे किया पूरी फूर्ट चेन में पैस्टी साइड घुस चुके हैं सुबा जहर शिड़का जाता है शाम को सबजी आपके बरतन में होती है बनने के लिए ये जो सिनेरियो है ये पूरे पंजाब का है पंजाब के हजारो गाउं में यही हाल है लोगों की सेहत लगात्तार गिर रही है हालात इतने खराब है कि राजस्तान के बीकानेर जिले के एक चैरिटेबल कैंसर अस्पताल जाने के लिए पंजाब से ट्रेन चलती है भटेंडा से बीकानेर जाने वाली स्ट्रेन को कैंसर ट्रेन कहा जाता है एक थे परन है। पूरी काड़ी में। मतलब की जह त metropolitan कराटे हैं, तो उसमें बहुत जादा सीर्यस मरीज पूह जह होते हैं, ॺूबी कैंसरी के होते है, कोई उसमें मतलब की जॉबवाला आत्मी निहोता, कोई FBI निहोता, मेरी चाती में गांटें हो गई फिर पूरे शरीर में गांटें ही गांटें हो गई ससुरार वालों ने मुझे मेरी मा के पास छोड़ दिया मेरी मा बहुत तकलीफ से मेरा इलाज करा रही है